अंतर्राष्ट्रीय जगत की नजरें नई दिल्ली पर है। जी हां, लगातार लगभग 17 देशों के प्रधानमंत्री और diplomats Bharat back to back आ चुके हैं और ये तस्वीरों में आप देख रहे हैं रशियन फॉरेन मिनिस्टर सर्गेई लावरोव मुलाकात के लिए विदेश मंत्री जयशंकर से हैदराबाद हाउस पहुंचते हुए। ये बेहद ऐतिहासिक बैठक है क्योंकि ये पहली बार है जब यूक्रेन के इन्वेजन के बाद रशिया के विदेश मंत्री भारत आ रहे हैं। चीन से अपना दौरा खत्म करके सर्गेई लावरोव हैदराबाद हाउस पहुंचे हैं, जहां पे विदेश मंत्री जयशंकर से मुलाकात करेंगे। ये भी बताया जा रहा है कि वो एक कर्टिसी विजिट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी करेंगे। तो कुल मिला के आप देखिए, चाहे वो चीन के विदेश मंत्री हो या चाहे वो यूएस के डेप्यूटी एनएसए हो, चाहे वो यूके की डिप्लोमेट्स हो या फिर ऑस्ट्रिया के प्रधानमंत्री हो, और आज नेपाल के भी प्रधानमंत्री भारत पहुंच रहे हैं। तो सारी नजरें नई दिल्ली पर हैं। जिस तरह से इस पूरे यूक्रेन के और रशिया के विवाद में भारत ने एक न्यूट्रलिटी की पोजीशन ली है, पश्चिमी देशों को लगता है कि भारत को उनका भी रुख समझना चाहिए। वहीं रशिया को लगता है कि जिस तरह से भारत ने एक न्यूट्रलिटी की पोजीशन ली है उसको लेके और आगे इस साल अंत में होने वाले ब्रिक्स समिट को भी लेके चर्चा आज हो सकती है। और महत्वपूर्ण ये भी है कि एक तरफ आज बहत्तरवीं एनिवर्सरी है चीन और भारत की आ, की डिप्लोमेटिक टाइज की, तो नजरें इस पर भी हैं क्योंकि पश्चिमी देशों में जिस तरह से अमेरिकी अमेरिका के डेप्यूटी एनएसए ने कहा कि अगर चीन भारत पे आक्रमण करेगा या तो रशिया उसकी मदद के लिए नहीं आएगा। 24 घंटे के भीतर इस स्टेटमेंट के बाद विदेश मंत्री रशिया के अगर यहाँ पहुँचते हैं तो कहीं ना कहीं उस बात की भी चर्चा के साय में ये बैठक हो रही है। और देखना ये होगा कि आखिर आ, कैसे भारत और रशिया अपने रिश्तों को आगे ले जाते हैं। पर बेहद महत्वपूर्ण back to back meetings, diplomats का आना, ये बात साफ करता है कि अंतर्राष्ट्रीय जगत पे भारत ने अपनी विदेश नीति को बेबाकी से रखा है। कैमरा पर्सन अजय के साथ मौसमी सिंह, दिल्ली, आज तक।